अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं Usman Mansha और आप देख रहे हैं wrestling fever. दोस्तों, royal rumble के शॉकिंग एंड के बाद फाइनली रोमन रेंस ने एक स्टेटमेंट दी है और the rock जो royal rumble में अपीयर नहीं हुए उनका आगे का क्या स्टेटस है, यानी क्या वो wrestlemania में आएंगे या नहीं, इसका हमें क्लियर आंसर दे दिया है triple h ने। अंकल हाउडी ने जो royal rumble में स्टंट किया उसकी एक ऐसी वीडियो मैं आपको दिखाऊंगा जो wwe कभी नहीं चाहेगी कि फैंस देखें। इलोन मस्क ने wwe royal rumble के एक सरप्राइजिंग मोमेंट पर रिएक्ट किया है और साथ साथ gunther की भी बात करेंगे जो royal rumble तो नहीं जीत पाए लेकिन एक बड़ा रिकॉर्ड उन्होंने अपने नाम कर लिया है। तो ये सब न्यूज़ और स्टोरीज जानने के लिए इस वीडियो को पूरा लाजमी देखें। तो चलें बिना देर किए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं करंट इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियन gunther की। तो gunther ने royal rumble में एक बहुत ही इनक्रेडिबल परफॉर्मेंस दी है और वो royal rumble के आखिरी दो सुपरस्टार्स में भी शामिल थे, लेकिन वो royal rumble नहीं जीत पाए, मगर उन्होंने एक royal rumble का बड़ा रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है जो क्या है royal rumble मैच में सबसे ज्यादा टाइम स्पेंड करने का रिकॉर्ड। और gunther इस royal rumble मैच में एक घंटा ग्यारह मिनट और पच्चीस सेकंड तक रहे। ये रिकॉर्ड पहले रे मिस्टीरियो के पास था जो कि दो हज़ार छह के royal rumble में एक घंटा दो मिनट और पंद्रह सेकंड तक रहे थे। तो डेफिनेटली gunther के लिए ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं world's richest man Elon Musk की, जिन्होंने wwe royal rumble के एक शॉकिंग मोमेंट पर रिएक्ट किया है। दोस्तों, जिस मोमेंट पर इन्होंने रिएक्ट किया वो है रिकोशे और लोगन पॉल की नेस्टी कोलिजन। तो होता कुछ यूं है कि wwe Ricochet और लोगन पॉल के इस अनबिलीवेबल मोमेंट की वीडियो शेयर करती है, जिस पर रिएक्ट करते हुए एक फैन ट्वीट करते हुए लिखता है almost an Logan Paul versus Andrew Tate moment in the rumble. लेकिन फिर तमाम रेसलिंग फैंस को सरप्राइज करते हुए इलोन मस्क इस ट्वीट को रिप्लाई करते हैं और लिखते हैं it's only a matter of time. दोस्तों, इलोन मस्क का इस पर रिएक्ट करना किसी ने भी एक्सपेक्ट नहीं किया था और इस चीज ने तमाम रेसलिंग फैंस को शॉक कर दिया। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं उस स्टंट की जो अंकल हाउडी ने royal rumble में परफॉर्म किया। तो जैसा कि हमने देखा कि अंकल हाउडी ने एक बहुत ही ऊंचे सेगमेंट से एलए नाइट के ऊपर जंप किया, जो कि हमें एक साइड एंगल से दिखाया गया, लेकिन अगर सामने से देखा जाए तो ये मामला ही कुछ और था, क्योंकि दोस्तों सामने से जो फैंस ने इसकी वीडियो बनाई थी वो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। आप भी ये वीडियो देख सकते हैं कि कैसे अंकल हाउडी ने एलए नाइट के ऊपर तो जंप किया ही नहीं था, बल्कि वो उनके साइड पर आकर गिरे थे। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं the rock के बारे में। तो जैसा कि बहुत से फैंस इंक्लूडिंग मी एक्सपेक्ट कर रहे थे कि royal rumble में the rock अपीयर होंगे, मगर जैसा कि आप जानते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। तो क्या आखिर ये मामला है कि the rock royal rumble में नहीं आए लेकिन वो wrestlemania में आएंगे, या फिर अगर वो royal rumble में नहीं आए तो वो wrestlemania में भी नहीं होने वाले। तो ये बात हमें triple h क्लियर करते हुए दिखाई देते हैं। triple h का कहना है कि the rock के साथ हम बिल्कुल कनेक्टेड रहते हैं, लेकिन वो इतने बिजी रहते हैं कि वो फिल वक्त wwe में काम नहीं कर सकते। और अगर बात करें उनके wrestlemania स्टेटस की तो फिलहाल वो wrestlemania कार्ड में कहीं भी नहीं है, यानी फिलहाल उनके लिए wrestlemania में कोई भी प्लान नहीं है, लेकिन फ्यूचर के बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। दोस्तों ये कहना था triple h का। और आपका the rock के wrestlemania में ना आने पर क्या ओपिनियन है ये हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो फाइनली हम लोग बात करते हैं undisputed champion tribal chief Roman Reigns की। तो जैसा कि royal rumble में हमने देखा कि ना सिर्फ ब्लड लाइन को Sami ज़ेन ने बेट्रे कर दिया, बल्कि जे ऊजो ने भी हमें सरप्राइज कर दिया जब उन्होंने ब्लड लाइन के साथ मिलकर Sami ज़ेन पर अटैक करने की बजाय वहां से जाने को बेहतर समझा। दोस्तों इसके बाद रोमन रेंस ने अब फाइनली इस पर अपने रिमार्क्स दिए हैं। टॉक अकाउंट के जरिए रोमन रेंस ने एक वीडियो शेयर की जिसमें उन्होंने कहा, either you are the bloodline और you are not, यानी या तो तुम ब्लड लाइन हो और या फिर तुम हो ही नहीं। दोस्तों ये मैसेज क्लियरली Sami ज़ेन के लिए था और कहीं ना कहीं शायद जे ऊजो के लिए भी कि अगर वो ब्लड लाइन के साथ नहीं रहेंगे तो फिर वो रहेंगे ही नहीं। दोस्तों इस तरह रोमन रेंस ने ये बहुत ही फ्यूरियस रिमार्क्स दिए हैं royal rumble की एंडिंग को लेकर। बाकी ये वीडियो बस यहीं तक थी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मजीद रेसलिंग वीडियोस के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching and goodbye.